Hello everyone, आप सभी का चीजी कोड में स्वागत है आज के हमारे lecture में हम देखेंगे कि layout width क्या होती है and layout height क्या होती है इन attributes को हम क्या-क्य value प्रोवाइट कर सकते हैं उसके बाद देखेंगे कि what is linear layout तो शुरू करते हमारा lecture इससे पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि view क्या होता है view एक basic building block होता है किसी भी आप का वो एक rectangular area लेता है screen पर जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हर rectangle की एक width and height होती है तो similarly हमारे view की भी एक width है and height है जिसे हम layout underscore width and layout underscore height से define करते हैं सो हर view के लिए यह required properties होती है सो जब भी आप कोई view अपनी layout file में define करेंगे तो यह attributes required होंगे उस view के लिए दो most common values हैं जो हम views की width and height के लिए use करते है match parent and wrap content इसको code के दुरू समझते हैं सो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते है activity underscore main dot xml file यह हमारी layout file है इसके अनर हमने एक linear layout define किया है linear layout को अभी हम आगे explain करेंगे but in simple words यह views को linearly arrange करता है either horizontally यह vertically यह खुद एक view है तो हमने इसकी width and height define करी है जो कि हमने match parent define करी है match parent and wrap content को explain करने के लिए इसमें हम एक button add करते है so इसकी width and height को wrap content value provide करते है इसको easily distinguish करने के लिए हम इसमें text भी add करेंगे let's name it as button 1 all control L से इसको format कर लेते हैं एक बरी so जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जैसी button 1 पर focus किया है तो यहाँ पर यह highlighted हो गया यह सिफ उतना ही space highlighted दिखा रहा है जो कि इस view ने लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह rectangular space ले रहा है यह सिफ उतना ही space ले रहा है जो कि इसके content को required था यहाँ पर देख सकते है button 1 content है तो यह सिफ उतना ही space ले रहा है जितना इसके content को required है क्योंकि हमने यहाँ पर जो इसकी width and height define कर रहे है वह है wrap content अगर मैं इस content को पढ़ा दूँ तो ये उतना space ले लेगा अगर मैं wrap content को simple शब्द में कहूं तो इसका मलब है कि ये सिर्फ उतना space लेगा जितना इसके content को required है इसमें से extra text remove कर देते हैं उसके बाद देखते है what is match parent अगर मैं इसकी width को match parent कर दूँ तो ये match parent का मलब है कि जितनी इसके parent के पास width available है उतनी ये button occupy कर लेगा तो इसका button का जो parent है वो है linear layout and linear layout की जो width है वो है match parent यानि linear layout इस पूरे screen size को जितना भी space available है उसको occupy करती है अगर मैं इसके अंदर हमारा button है button को हमने width दी है match parent ये भी उतना ही space ले रहा है जितना इसके parent के पास है तो इसके parent के पास full width थी तो उसने पूरी width occupy कर ली तो मैं इसको undo कर देता हूँ अगर मैं इसकी height को भी match parent कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसने जितनी भी height इसके parent के पास available थी उसनी सारी height ले ली तो match parent को in simple words अगर explain करें तो इसका मलब है कि ये उतना space occupy करेगा जितना इसके parent के पास available है तो अगर मैं दोनों को match parent कर दूँगा तो ये button ने सारा space screen का available जो था वो occupy कर लिया तो इसको undo कर देते हैं So ये है match parent and wrap content So उसके बाद देखते हैं अगर मुझे अपने button के width के लिए एक particular value का use करना है And मैं wrap content and match parent नहीं use करना चाहता तो मैं इसके लिए क्या use करूंगा अगर आपका web का background है तो आपको मालूम होगा कि हम आपर px value का use करते हैं यानि pixel value का use करते हैं यानि 480px और 300px So something like that Android के अंदर हम dp का use करते हैं dp का मतलब है dp का मतलब है density independent pixel dp को भी हम आगे discuss करेंगे बड़ इसका use देखते है बटन की विर्थ को एक particular value देने ही तो मैं यहां यहां यूज करूँगा suppose 240 dp तो यहां पर आप देख सकते हैं कि बटन की विर्थ बढ़ गई अगर मैं similarly इसको भी 240 dp दूँँगा तो यहां पर आप देख सकते हैं इस बटन की height and width 240 dp है तो similarly आप यहां पर कोई भी value दे सकते हैं but make sure कि वो screen size के अंदर हो so उसके बाद देखते हैं what is sp sp is scale independent pixel तो जितने भी हमारे font sizes होते हैं उसके लिए sp का use के जाता है whereas जितने भी हमारी other areas है जहां पर हम एक particular value का use करना है वहां पर हम dp का use कर रहे हैं तो एक small note अगर आप कोई font size define कर रहे हैं तो वहां पर sp का use करेंगे that is scale independent pixel and अगर कोई और area है जहां पर आपको एक particular value देना है तो वहां पर dp का use करेंगे sp को explain करने के लिए एक example लेते हैं इनको मैं 120 dp कर देता हूं उसके बाद एक add करें text view so इसको भी wrap content and wrap content कर देंगे उसके बाद यहां पर text देंगे hello world so यहां पर देख सकते हैं कि यह text view display हो गया so अगर मुझे इसका text size बढ़ाना है तो मैं यहां पर value दूँँगा sp because text के लिए हम sp का use करते हैं and other edis के लिए हम dp का use करते हैं तो text size define करेंगे for tsp so यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर text का size बढ़ गया so यह है dp and sp उसके बाद देखते हैं dp and sp क्यों use करते हैं need क्या है इनकी हम pixel values भी use कर सकते हैं but pixel values recommended नहीं है Android phone different densities के होते है for example यह एक site है density बताती है Samsung S6 की जो density है 576 whereas जो nexus 6 है 493 है different phones की different densities है density से मतलब है कि 1 inch में कितने pixels है अच्छे graphics के लिए 1 inch में जादा pixels होते है तो अगर हम PX या pixel values का use करते हैं तो हमारी UI कंसिस्टेंट नहीं होगी एक और example देखें इसका इस image को देखते है low density device, medium density device high density device यहाँ पर एक view है जिसमें मैंने pixel values दी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो view है यह थोड़ा बड़ा दिख रहा है उसके बाद यह medium density device उस पर चोटा दिखता है and high density device पर उससे भी छोटा दिख रहा है तो इससे क्या हो रहा है कि अगर हम PX values देते हैं तो हमारी जो UI यह वो consistent नहीं होगी अगर हम consistent UI देनी है तो हम DP का use करेंगे अगर हम density independent pixels यूज करते हैं तो Android खुझ से scale करके consistent UI प्रोवाइट करता है अब क्योंकि Android खुझ से scale करता है तो क्या होता है कि हमारी images भी scale होती है अगर हमारी images scale होंगी तो chances आ रहा है कि वो pixelated दिखें तो हम different size की images provide करवाते हैं Android को in different folders Suppose यह हमारी image है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह MDPI यानि medium density का device है उस पर यह image है उसका size है 48 by 48 अगर मैं high density device पर देखता हूं तो मैंने इसका बड़ा size provide किया इसे high density device पर इस image का size है 72 by 72 So similarly हम जितनी भी images provide करते हैं वो different sizes की होती है and based on the folder Android खुझ से इन images को pick करता है and run time पे इन images को use करता है So this is why हम DP का use करते है rather than pixel values का उसके बाद देखते है SP का user So यह एक stack overflow का question है इसमें यह जो दोनों images है यह दोनों high density device की है यहाँ पर text size 30 SP है और यहाँ भी size 30 SP इन दोनों में difference है यहाँ जो text size है वो बड़ा दिख रहा है यहाँ जो text size है वो छोटा दिख रहा है जनली क्या होता है कि लोग prefer करते है कि जो उनका font size वो बड़ा हो तो settings में जाकर उसको change कर लेते है तो अगर उस setting को हमें support करना है तो हमें SP में values प्रवाइट करनी पड़ती है rather than DP में हम text size को DP में भी प्रवाइट कर सकते है बट उस case में क्या होगा कि वो तो यहां पर आप इस image के अगर यहां पर देख सकते है कि अगर मैं यहां पर 30 DP देता हूं text size तो यहां पर भी similar दिखेंगा यहां पर भी similar दिख रहा है but SP में क्या है वो user की setting को भी honor कर रहा है So this is why we use SP यहां पर लिखा भी हुआ है कि SP को यूज करें text size के लिए and other units के लिए DP का यूज करें So क्योंकि हमार लेक्टर अलड़ी लेंदी हो चुका है तो इसको cut shot करते हैं linear layout को next video में continue करेंगे till then आप हमाई site वी विजिट कर सकते है cheesy code.com यहां पर यह article है को रीड कर सकते हैं जिसमें सारी information है more information के लिए आप हमें Facebook, Twitter पर follow कर सकते हैं subscribe करें